हेलो साथियों, welcome to royal study. दोस्तों आज की इस वीडियो में मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक 2023 के स्पेशल एग्जाम के लिए हम नेक्स्ट वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं और ये वीडियो जो है आपकी 2022 में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं यानी PYP paper आपका 2022 का हम कवर कर रहे हैं। टॉप 200 क्वेश्चंस अपन जीके के कवर करेंगे इसमें 2022 में जो आपकी एग्जाम में पूछे गए हैं। इसका ये पार्ट थ्री रहेगा। अब तक हम दो पार्ट आपको करवा चुके हैं। यहाँ पर आपको आई बटन पर लिंक दे देंगे, आप आसानी से जाकर उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। क्लियर है गाइस? इस वीडियो के पीडीएफ फाइल के भी आपको मिल जाएगी। इसके लिए आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, जिसके लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे चुके हैं। और पीडीएफ फाइल जो मिलेगी वो एमपी कांस्टेबल की TEST SERIES में मिलेगी, हमने वहां पर डाल रखी है, तो आप जाकर उसमें जो कि वहां पर देख सकते हैं। अब फाइनली स्टार्ट करते हैं इस वीडियो सीरीज को, आज के इस वीडियो को। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। क्लियर है गाइस? तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के हमारे पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन है हमारा पहला, गुलबदन बेगम के बारे में कौन सा कथन गलत है? इसमें से जो कथन गलत है गुलबदन बेगम के बारे में, सही जवाब रहेगा वह ईमान ख्वाजा सुल्तान की पत्नी थी। ये जो कथन है इनके बारे में ये गलत है, है ना, ये पॉइंट गलत है, हमसे गलत ही पूछा है, तो हमारा सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर थर्ड। बाकी इनके बारे में जो सही कथन है वो कौन सा है? उसने हुमायूं नामा पुस्तक लिखी थी, बिल्कुल लिखी थी, आपको याद भी रखते चलना है ये, क्योंकि ये क्वेश्चन में ही कई बार पूछ लेता है। इसके अलावा बाबर की बेटी थी, ये बाबर हो गया है, माफ कीजिएगा टाइपिंग मिस्टेक है, बाबर की बेटी थी और हुमायूं की बहन थी। तो ये तीन पॉइंट आपको याद रखना है जो कि सही है, ये वाला थर्ड वाला गलत है, ये आपको याद नहीं रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, 2021 में खजुराहो नृत्य महोत्सव का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया था? सही जवाब रहेगा सैंतालीसवां, यानी कि हमारा सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब रहेगा, ऑप्शन नंबर सेकंड, सैंतालीसवां जो संस्करण था ये 2021 में खजुराहो नृत्य महोत्सव का आयोजित किया गया था। तो खजुराहो चित्रपुर में ये आयोजित हुआ था, आप सभी को याद रखना है। इस तरह के क्वेश्चंस पटवारी में भी अब पूछा गया है और आपका कांस्टेबल में भी पूछा गया है। इसके अलावा जेल प्रहरी में जो एग्जाम हुई है उसमें भी क्वेश्चन बना है। बस यहाँ पर 21 है, उन्होंने 23 कर दिया है इसकी जगह कि 2023 में खजुराहो नृत्य महोत्सव का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है। तो इस तरह से ये चीज़ें होती है। उनपचासवां भी हाल ही में आयोजित किया गया है, 2022 में अड़तालीसवां और 2023 में उनपचासवां संस्करण बेसिकली इसका हुआ है। याद रखते चलना है गाइज। एमपी का तो हम पूरा करंट अफेयर आपको इस चैनल पर कवर करवा रहे हैं। एमपी का हमने जनवरी पिछले सात महीनों वाला फर्स्ट वीडियो डाल दिया है, सेकंड वीडियो भी आपकी डिमांड पर जल्द आएगा। क्लियर है? बाकी आपका नेशनल का करंट अफेयर आप कहां से कवर करेंगे तो उसके लिए हमने जो है एग्जाम टाउन चैनल पर स्पेशली वीडियोस यहां पर डाल दिए हैं। अगर आपने अभी तक चेकआउट नहीं किए तो कर लीजिएगा। नेशनल का पूरा करंट अफेयर हम आपको पिछले बारह महीनों तक का कवर करवा देंगे, है ना। टॉपिक वाइज भी कवर करवा रहे हैं और आपको पिछले सात या बारह महीनों वाला जो स्पेशल वीडियोस होते हैं उसके फॉर्मेट में भी कवर करवा रहे हैं ताकि आपकी एग्जाम से पहले आपको सारे क्वेश्चंस कवर करवा पाएँ। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हम आपके लिए जल्द से जल्द उन क्वेश्चंस को एक अच्छे फॉर्मेट में और एमपी की एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो टॉपिक ज़्यादातर पूछे जाते हैं उनको हम आपको अच्छे से एग्जाम से पहले कवर करवा पाएँ। तो आप सभी से उम्मीद है कि आप जरूर से सपोर्ट करेंगे, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हम जल्द से जल्द आपको पूरे कवर करवा पाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तमिलनाडु का प्रसिद्ध फसल उत्सव पोंगल कितने दिनों तक मनाया जाता है? तो तमिलनाडु नाडु का प्रसिद्ध फसल उत्सव है पोंगल, और ये जो मनाया जाता है ये चार दिनों तक चलता है, यानी कि चार दिनों तक बेसिकली ये मनाया जाता है। सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पातालकोट घाटी कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पातालकोट जो घाटी है ये तामिया में स्थित है। तामिया हमारा करेक्ट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ये तामिया जो आता है ये आपका छिंदवाड़ा जिले में आता है, छिंदवाड़ा जिले में आता है। एक्चुअली ये जो तामिया है ये एक विकासखंड है छिंदवाड़ा जिले का, तो याद रखिएगा यहाँ पर पातालकोट घाटी देखने को मिलती है। यहाँ पर भारिया जो जनजाति है ये निवास करती है, भारिया जनजाति देखने को मिलती है सबसे ज़्यादा। और ये जो पातालकोट घाटी है इसकी आकृति किस प्रकार की है, तो घोड़े की कुबड़ के समान इसकी आकृति है। दो तरह की आकृति, बेसिकली आकृति तो एक ही है, बट इसको एक तो ऊंट की कुबड़ के समान माना जाता है, एक घोड़े की छलांग के समान भी माना जाता है, तो इस तरह से बोला जाता है। बट ऊंट के जो कवा, जो कुबड़ है, ऊंट की कुबड़, बैठे हुए ऊंट की कुबड़, उसके समान इसकी आकृति है। ये क्वेश्चन व्यापम में पूछा गया है और व्यापम यही इसका सही जवाब मानता है। आपको व्यापम के हिसाब से पढ़ना है क्योंकि व्यापम थोड़ा सा अलग लेवल रहता है व्यापम की एग्जाम में, आप सभी को पता ही है। जो क्वेश्चंस एसएससी रेलवे में सही होते हैं उनको व्यापम कई बार गलत कर देता है। हमने ताज़ा इसका उदाहरण अभी पटवारी में देखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य सरकार ने एमपी इंक्यूबेशन और स्टार्टअप नीति कब से लागू की है? सही जवाब रहेगा इसका, देखिए राज्य सरकार ने, ये अभी हमने कल जो वीडियो आपको डाला दिया था उसमें हमने कवर करवाया था कि राज्य सरकार ने एमपी इंक्यूबेशन और स्टार्टअप नीति कब से लागू की है, तो इसका राइट आंसर भी बताया था हमने। आप जल्दी से जाइए कमेंट में कमेंट करके बताइएगा कि सही जवाब इस क्वेश्चन के लिए आपका क्या रहेगा। इसके अलावा एक और क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन हम आपके लिए क्वेश्चन ऑफ द डे में लेकर आए हैं। क्वेश्चन एक और है आपका, मध्य प्रदेश औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड। काफी इजी क्वेश्चन है और ये आपके एग्जाम में ऐसी कोई एग्जाम नहीं होती जिसमें ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। मध्य प्रदेश औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड किस वर्ष से चालू हुआ है, तो क्वेश्चन ऑफ द डे आपका ये रहेगा, है ना। तो आप जल्दी से इनके राइट आंसर हमें कमेंट में कमेंट करके बताइएगा, 406 नंबर और 405 नंबर क्वेश्चन के। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया, बरेदी नृत्य किस त्योहार की शुरुआत की अवधि के दौरान किया जाता है? सही जवाब रहेगा दिवाली, हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। बरेदी जो नृत्य है यह दिवाली के त्योहार की शुरुआत की अवधि के दौरान किया जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। पद्मश्री से सम्मानित भील कलाकार भूरी बाई रिक्त स्थान से संबंधित हैं। तो पद्मश्री से सम्मानित भूरी बाई जो है भील कलाकार है ये भूरी बाई, और इनका संबंध है पिथौरा पेंटिंग से। पिथौरा पेंटिंग यहाँ से हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड इस क्वेश्चन के लिए सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, अटल बिहारी वाजपेयी का जन्म कब हुआ था? तो अटल जी का जन्म जो हुआ था ये हुआ था 25 दिसंबर 1924 को। हमारा यहाँ से फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में इनका जन्म हुआ था। कहाँ पर? मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। और इनकी याद में सुशासन दिवस के रूप में हर साल 25 दिसंबर को मनाया जाता है, आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 लागू करने वाला कौन सा राज्य बन गया है? तो मध्य प्रदेश दूसरा राज्य बना है, याद रखिएगा। मध्य प्रदेश राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला दूसरा राज्य बन गया है, थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में आयकर अधिनियम ये आयकर है, है ना, आयकर। जहाँ पर भी स्पेलिंग मिस्टेक होगी मैं आपको करेक्शन करवाते चलूंगा। तो भारत में आयकर अधिनियम कब प्रभावी हुआ है? तो भारत में आयकर अधिनियम जो प्रभावी हुआ ये हुआ 1961 में, 1961 हमारा यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े तो उससे पहले थोड़ी सी अपडेट हम आपको दे दें कि हमारी पुलिस कांस्टेबल के लिए स्पेशल TEST SERIES 2023-24 के स्पेशल एग्जाम के लिए अगर अभी तक आपने इनरोल नहीं किया है कर लीजिएगा, लिमिटेड टाइम है, काफ़ी अच्छे स्पेशल ऑफर भी चल रहे हैं, तो आप जल्दी से इनरोल कर लीजिएगा क्योंकि काफ़ी कम टाइम अब आपके एग्जाम में बचा हुआ है। हमारी नंबर वन TEST SERIES है एमपी की, तो आप जरूर से एक बार डेमो चेकआउट करिएगा। और ये हमारी एमपीएसआई की स्पेशल TEST SERIES है, इसमें भी पूरा अप टू डेटेड क्वेश्चन है, लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से जरूर से डेमो चेकआउट करिएगा और इनरोल नहीं किया है तो कर लीजिएगा। ये दो हज़ार तेईस की हमारी मध्य प्रदेश की करंट अफेयर की ई बुक है। अगर गाइज ये ई बुक आपने पढ़ ली तो एक सिंगल क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा यहाँ से, क्योंकि पीएससी के एग्जाम में भी यहाँ से क्वेश्चंस बाहर नहीं जाते हैं। ये 2022 की ई बुक है हमारी, इसमें पूरा जन 2022 का करंट डला है, इसमें अभी तक अभी वर्तमान तक 2023 का डला हुआ है और ये 2021 की है, ये भी पूरी कंप्लीट है। MPGK की ये TEST SERIES है टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन के साथ साथ में, और ये हमारा वीडियो कोर्स है MPGK का, तो इन सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में डलिए, आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इनके बारे में कंप्लीट डिटेल ले सकते हैं। फिर भी कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आइए कंटिन्यू करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन से। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा, कुल्लू दशहरा किस राज्य में मनाया जाता है? तो कुल्लू दशहरा जो मनाया जाता है ये आपका किस राज्य में मनाया जाता है? हिमाचल प्रदेश, यानी कि फोर्थ ऑप्शन यहाँ से हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन निकल कर आ रहा है कि निम्न में से किस वर्ष में बोस्टन टी पार्टी की घटना घटी थी? तो इसमें से बोस्टन टी पार्टी की जो घटना घटी थी ये घटी थी सत्रह सौ तिहत्तर में, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में global energy environment leadership award किसे दिया गया है? तो ये जो अवार्ड दिया गया है नरेंद्र मोदी यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया गया है, हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जिला रीवा संभाग में नहीं आता है? तो इसमें से आपको याद रखना है, देखिए रीवा में कौन कौन से जिले आते हैं, तो रीवा में सतना, सीधी और सिंगरौली, इसके साथ साथ रीवा, ये जिले आते हैं रीवा में सतना, सीधी, सिंगरौली, है ना। तो ये जिले आते हैं इसमें। बाकी राजगढ़ जो जिला आता है ये आपका भोपाल संभाग में आता है। भोपाल संभाग में पांच जिले आते हैं, कौन कौन से? एक आपका भोपाल हो गया, दूसरा राजगढ़, है ना, राजगढ़ के बाद में रायसेन आपका हो गया, रायसेन, रायसेन के बाद में विदिशा, है ना, विदिशा और सीहोर। तो ये जो पांच जिले हैं सीहोर, विदिशा, राजगढ़, रायसेन और भोपाल, ये आपके भोपाल संभाग में आते हैं। तो ये राजगढ़ नहीं आता है रीवा संभाग में, हमसे पूछा है, तो हमारा सही जवाब ऑप्शन नंबर फोर्थ के साथ में करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं, आपको थोड़ा सा लॉजिक लगाकर इनको सोल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोपाल जिले की स्थापना किस वर्ष हुई थी? भोपाल जिले की स्थापना हुई थी यानी कि भोपाल कब जिला बना था, ये बेसिकली आपसे पूछा गया है। उन्नीस सौ बहत्तर में भोपाल जिला बना था, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। उससे पहले यह सीहोर जिले की एक तहसील हुआ करता था भोपाल, भोपाल को उन्नीस सौ बहत्तर में जिला बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाटुपुरा पटुलोक, है ना, संगीत निम्न में से किस भारतीय राज्य में पाया जाता है? तो ये तमिलनाडु राज्य में पाया जाता है, तमिलनाडु हमारा सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, राष्ट्रीय गोकुल मिशन की शुरुआत निम्न में से कब हुई थी? राष्ट्रीय गोकुल मिशन की शुरुआत हुई थी दो हज़ार चौदह में। हमारा फोर्थ ऑप्शन के साथ में इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा।
अगला क्वेश्चन है, औपनिवेशिक युग की एक सच्ची नीली इमारत क्राइस्ट चर्च कहाँ स्थित है? सही जवाब इस क्वेश्चन के लिए जाएगा हमारा, यानी कि औपनिवेशिक युग की एक सच्ची नीली इमारत है क्राइस्ट चर्च, ये कहाँ पर स्थित है? तो पंचमढ़ी में ये स्थित है। पंचमढ़ी आपका कहाँ पर आता है? तो ये आपका होशंगाबाद जिले में आता है। होशंगाबाद जिले का नाम बदलकर नर्मदापुरम अब कर दिया गया है, तो आपको जो भी मिले उस हिसाब से क्लिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराजा सवाई राजा राजा जयसिंह ने उज्जैन में वेदशाला का निर्माण किस वर्ष में किया था? तो आपको ये तो पता चल चुका है कि उज्जैन में वेदशाला का निर्माण किसने करवाया था, तो महाराजा सवाई जयसिंह ने करवाया था। इतना आप याद रखिएगा। हम बताते हैं आपको कब करवाया था, तो इन्होंने ये इसका निर्माण करवाया था 1719 में, यानी कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र का गठन रिक्तिस्थान में और रिक्तिस्थान देशों द्वारा किया गया था। तो संयुक्त राष्ट्र जो है इसका गठन जो किया गया था ये 1945 में, 1945 में कितने देशों के द्वारा किया गया था? तो ये 51 देशों के द्वारा किया गया था, यानी कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। 1945 में इक्यावन देशों द्वारा इसका गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की पहली विधानसभा के अध्यक्ष कौन थे? मध्य प्रदेश की पहली विधानसभा के जो अध्यक्ष थे, आप सभी को बताइए मध्य प्रदेश के पहले विधानसभा अध्यक्ष कौन है? इनका नाम है कुंजीलाल दुबे। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मंदिर जयपुर के अजमेर, माफ कीजिएगा, आमेर किले में स्थित है? तो जयपुर में स्थित है आपका आमेर किला, और इसमें कौन सा मंदिर स्थित है ये आपको बताना है। तो शीला देवी का मंदिर, यहाँ से हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर बिल्कुल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा वर्ष 2020 के शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सही जवाब इस क्वेश्चन का जाएगा शेख मुजीबुर रहमान के साथ में, तो यानी कि सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। शेख मुजीबुर रहमान को भारतीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा 2020 के शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ट विलियम निम्न में से किस शहर में स्थित है? फोर्ट विलियम जो देखने को मिलता है ये कोलकाता पश्चिम बंगाल में देखने को मिलता है। कोलकाता हमारा यहाँ से थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मंदसौर के पशुपतिनाथ मंदिर में पशुपति शिव मूर्ति के कितने मुख है? सही जवाब रहेगा आठ, यानी कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये मंदसौर जो बसा हुआ है ये शिवना नदी है, यहाँ पर शिवना नदी, तो शिवना नदी के तट पर स्थित है मंदसौर। मंदसौर में भगवान पशुपतिनाथ का मंदिर है। तो यहीं से आपसे पूछा गया है कि पशुपति जो मंदिर है मंदसौर में, इसमें शिव भगवान की जो प्रतिमा है इसके कितने मुख है, यानी कितने मुखी प्रतिमा है? तो अष्टमुखी प्रतिमा है, आठ मुख इसके हैं, याद रखिएगा। इस तरह के क्वेश्चंस आपके बन रहे हैं। मंदसौर स्पेशली याद रखिएगा, आप सभी को पता होना चाहिए पशुपतिनाथ मंदिर के लिए ये काफ़ी ज़्यादा जाना जाता है। और एक और प्रसिद्ध मंदिर है पशुपतिनाथ का जो कि नेपाल में है, तो उसका तो आपका आप आई थिंक आप सभी को पता होगा, बट ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्ण राव, देखिए केशव राव कृष्ण राव दाते का जन्म किस शहर में हुआ था? केशव राव कृष्ण राव दाते राते का जन्म जो हुआ था जबलपुर, आपका यहाँ से थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस देश के साथ भारत का व्यापार अधिशेष है? तो इसमें से अमेरिका आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। इसमें से अमेरिका जो देश है इसके साथ में भारत का व्यापार अधिशेष है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस्ताद आमिर खां किसके लिए प्रसिद्ध गायक थे, है ना, किसके प्रसिद्ध गायक थे ये पूछा गया है। तो उस्ताद आमिर खां आपको याद रखना है इंदौर के प्रसिद्ध गायक थे।
इंदौर के प्रसिद्ध गायक थे। और इस तरह से भी क्वेश्चन बनेगा आपका कि इंदौर जो घराना है इसकी स्थापना किसने की है, या इंदौर घराने के संस्थापक कौन माने जाते हैं? तो आमिर खान ही माने जाते हैं, उस्ताद आमिर खान का नाम है, इंदौर घराने के संस्थापक ये हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा सामान्य प्रशासन विभाग की अधिसूचना द्वारा राज्य चुनाव आयोग का गठन किस वर्ष में किया गया था? तो राज्य चुनाव आयोग का गठन किया गया था मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा नाइनटीन सेवन, 1994 में। 1994 यानी उन्नीस सौ चौरानवे हमारा सेकंड ऑप्शन इस क्वेश्चन के साथ में सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, और यहाँ से देखिए चुनाव आयोग यहाँ से निकल कर आ रहा है, तो मैं एक चीज़ और आपको कवर कर दूं, करवा दूं। अभी रिसेंटली क्वेश्चंस बने हैं पटवारी में भी और आपकी जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड में। मध्य प्रदेश के मुख्य चुनाव आयुक्त से क्वेश्चंस बना है। इसके अलावा चुनाव आयुक्त से क्वेश्चंस बना है, चुनाव चीफ इलेक्शन कमिश्नर से क्वेश्चंस बना है, है ना। और इसके अलावा आयुक्त भी आपका पूछा गया, इसके अलावा सचिव भी पूछा गया, चुनाव आयोग के सचिव कौन है। तो इन तीन तरह के जो क्वेश्चन है इनको आप अपडेट करके रखिएगा। और पूरे हम हमारी जो वर्तमान में कौन क्या वाली सीरीज है उसका नेक्स्ट जो वीडियो है वो जल्द आपकी डिमांड पर आ, लेकर आ रहे हैं, तो आप एक बार और कमेंट में अपडेट कर दीजिएगा अगर आप चाहते हैं तो हम जल्द से जल्द आपको करवा देंगे। उसमें इस तरह के जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं सारे हम आपको कवर करवा देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रहवें वित्त आयोग ने केंद्रीय करों में राज्यों को कितने हिस्सेदारी प्रदान की है? तो सही जवाब रहेगा 41% यानी इकतालीस परसेंट सही जवाब आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व एक्वेस्टिक्स चैंपियनशिप की मेजबानी किस देश के द्वारा की जाएगी? तो जापान देश के द्वारा विश्व एक्वेस्टिक्स चैंपियनशिप की मेजबानी की जाएगी। थर्ड ऑप्शन के साथ में करेक्ट आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागपुर के भोसले मराठों द्वारा देवगढ़ साम्राज्य को किस वर्ष कब्जा कर लिया गया था? सही जवाब रहेगा सत्रह में। सत्रह में इन्होंने देवगढ़ साम्राज्य को कब्जा कर लिया था, यानी देव देवगढ़ जो साम्राज्य था इसको अपने अधिकार क्षेत्र में ले लिया था। सत्रह फर्स्ट ऑप्शन के साथ में करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अब्दुल कादर खत्री को किस वर्ष प्रतिष्ठित यूनेस्को और विश्व शिल्प परिषद पुरस्कार से सम्मानित किया गया? सही जवाब रहेगा वर्ष 2018 में, आपका सेकेंड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन पंडवानी लोक से संबंधित है? यानी कि पंडवानी लोकगीत जो है इससे संबंधित कौन है इनमें से? तो तीजन बाई आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा, इनका संबंध है पंडवानी लोकगीत से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेमिस उत्सव निम्न में से किस राज्य में से मनाया जाता है या संबंधित है? तो हेमिस उत्सव जो मनाया जाता है यह लद्दाख में मनाया जाता है, लद्दाख इसके लिए सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। गाइज ये जितने भी क्वेश्चन हम कवर करवा रहे हैं पूरे आपकी एमपी कांस्टेबल के पीवाईपी है, 2022 में पूछे गए क्वेश्चन है जीके जीके के, तो पूरे आप अच्छे से कर लीजिएगा, सबसे ज्यादा क्वेश्चंस यहीं से आपको रिपीट देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलह में दमोह जिले में जटाशंकर किले का निर्माण किसने करवाया था? तो ये तो पता चल चुका है कि दमोह जिले में कौन सा किला है, तो जटाशंकर किला कहाँ पर है? दमोह में है। कब करवाया था? सोलह में करवाया था। अब ये रहा पॉइंट कि किसने करवाया था, तो इसका निर्माण फतेह सिंह के द्वारा करवाया गया था। तीन चार क्वेश्चन यहाँ से आपके कवर हो रहे हैं। फतेह सिंह ने दमोह जिले में जटाशंकर किले का निर्माण सोलह में करवाया था। चार क्वेश्चन यहाँ से आपके कवर हो चुके हैं एक ही क्वेश्चन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस घटना के जवाब में 1942 में महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था? तो ये जो घटना थी ये थी क्रिस्प प्रस्ताव, यानी कि क्रिस्प प्रस्ताव के जवाब में 1942 में महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा स्थान महाराजा छत्रसाल के राज्य की राजधानी थी? सही जवाब इस क्वेश्चन का रहेगा पन्ना, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Indus mega food park Madhya Pradesh के किस जिले में स्थित है? तो Indus mega food park Madhya Pradesh के खरगोन जिले में स्थित है। खरगोन हमारा सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश की स्थापना कितने राज्यों को मिलाकर की गई थी? तो मध्य प्रदेश की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को की गई थी। चार राज्यों को बेसिकली मिलाकर ये की गई थी। तो याद रखिएगा part A, part B, part C और भोपाल राज्य, इनको मिलाकर जो है मध्य प्रदेश राज्य की स्थापना की गई थी एक नवंबर 1956 को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा निकल कर आ रहा है, संजय जगदाले एक पूर्व क्या थे? तो संजय जगदाले जो थे ये एक पूर्व, इनका नाम बताना है आपको, क्रिकेटर, तो याद रखिएगा, और इससे रिलेटेड भी पूछा जा सकता है आपसे, तो आप याद रखिएगा क्रिकेटर ये थे। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है? अभी वर्तमान में जो है इसके जो अध्यक्ष हैं ये चेंज हो चुके हैं। तो इसमें जो क्वेश्चन पूछा गया है पट, जो आपकी कांस्टेबल की एग्जाम में 2022 में, उस टाइम पर नरेंद्र कुमार जैन थे और अब बने हैं मनोहर ममतानी। मनोहर ममतानी, इनका नाम आप याद रखिएगा, मनोहर ममतानी, ये कार्यवाहक अध्यक्ष इनके नियुक्त हुए हैं मानव अधिकार आयोग के। तो याद रखिएगा अभी वर्तमान में कौन है? तो मध्य प्रदेश मानव अधिकार आयोग के वर्तमान में जो अध्यक्ष है इनका नाम है मनोहर ममतानी। आप वर्तमान में कौन क्या वाली वीडियो देखिएगा, जितने भी अपॉइंटमेंट नए नए चेंज हुए हैं सारे आपको वहां से कवर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, बैगा स्वयं को किसका वंशज मानते हैं? तो बैगा स्वयं को द्रविड़ का वंशज मानते हैं। सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंगू भाई छगन भाई पटेल ने मध्य प्रदेश के कौन से नंबर के राज्यपाल का पदभार ग्रहण किया है? तो मंगू भाई छगन भाई पटेल ने मध्य प्रदेश के तीसवें नंबर के राज्यपाल का पदभार ग्रहण किया है। हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के फल क्षेत्र विस्तार योजना के तहत लाभार्थियों को कितने वर्षों में सब्सिडी उपलब्ध कराई जाएगी? तीन वर्षों में सब्सिडी उपलब्ध इनको कराई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उद्योग भारत के कोर सेक्टर में शामिल नहीं है? तो इसमें से दूध उत्पादन है ना, मिल्क प्रोडक्शन या दूध उत्पादन का जो उद्योग है ये भारत के कोर सेक्टर में शामिल नहीं है। बाकी कच्चा तेल, कोयला और इस्पात ये कोर सेक्टर में शामिल है। तो याद रखिएगा सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी शिवेंद्र सिंह का जन्म मध्य प्रदेश के किस शहर में हुआ था? तो ये हॉकी के प्रसिद्ध खिलाड़ी है शिवेंद्र सिंह, इनका जन्म हुआ मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। ग्वालियर हमारा सेकंड ऑप्शन के साथ में करेक्ट आंसर चला जाएगा। एक और आप याद रखिएगा गाइस, इनका नाम आप याद रखिएगा विवेक सागर, है ना, विवेक सागर आप सभी को पता होना चाहिए। मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा इनको डीएसपी की पोस्टिंग दी गई है विवेक सागर को। हॉकी में काफ़ी अच्छा कारनामा इन्होंने किया है। तो इनका आप बताइए कि इन ये जो है इनका संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से है। हमने पूरा करंट में आपको पूरी डिटेल के साथ में इनके बारे में एक एक पॉइंट कवर करवाया था, तो आप जरूर से कमेंट में कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्वालियर में एक प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी के नाम पर किस स्टेडियम का नाम रखा गया है? तो इनका नाम है रूप सिंह। रूप सिंह स्टेडियम आपको ग्वालियर में देखने को मिलता है। तो बेसिकली यही आपसे पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमलापति महल किस शहर में स्थित है? कमलापति महल जो देखने को मिलता है ये आपका भोपाल में देखने को मिलता है। भोपाल हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा त्योहार भगवान कृष्ण जन्म के जश्न के रूप में मनाया जाता है? तो भगवान कृष्ण के जन्म के जश्न के रूप में जो त्यौहार मनाया जाता है, इस त्यौहार का नाम आपसे पूछा है, जन्माष्टमी हमारा यहाँ से थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आवास बैंक किसका एक उपक्रम है? तो राष्ट्रीय आवास जो बैंक है ये आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय भारतीय रिजर्व बैंक या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का एक उपक्रम है राष्ट्रीय आवास बैंक। तो यहाँ से हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस वर्ष प्रथम विश्व युद्ध हुआ था? प्रथम विश्व युद्ध जो हुआ था ये हुआ था 1914 में। 1914 हमारा फोर्थ ऑप्शन के साथ में करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विक्टोरिया मेमोरियल हाल ही में किस शहर में स्थित है? यानी कि मैं आपकी जगह विक्टोरिया मेमोरियल हॉल किस शहर में स्थित है ये आपसे पूछा गया है। कोलकाता आपका सही जवाब रहेगा। और चार मीनार जो देखने को मिलता है, चार मीनार ये कहाँ पर है, इसका भी आपको आई थिंक पता होगा। अगला क्वेश्चन है, मंत्रिपरिषद के ने आदिम जाति कल्याण विभाग का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो मंत्रिपरिषद ने आदिम जाति कल्याण विभाग का नाम बदलकर जनजाति कार्य विभाग कर दिया है। तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम किस राज्य में बनेगा? तो भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम जो बनाया जाएगा ये ओडिशा में बनाया जाएगा, ओडिशा पश्चिम बंगाल, यानी कि हमारा सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस हमारा, यानी कि आपका पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश और गुजरात, ये आपके कट हो जाएंगे यहाँ से, है ना। ओडिशा आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा स्थान रावण की पत्नी मंदोदरी का गृह नगर माना जाता है? तो इसमें से जो नगर है, और अभी हमने ऊपर ही आपको कवर करवाया है जो आपका स्पेशली पशुपतिनाथ मंदिर के लिए जाना जाता है, तो मंदसौर हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए रावण की पत्नी मंदोदरी का गृह नगर जो माना जाता था, माना जाता है, ये मंदसौर को जाना जाता है। मंदसौर को पहले दसपुर के नाम से जाना जाता था, दसपुर के नाम से, और मान्यता है कि ये जो दसपुर नाम है ये इसी के कारण पड़ा है। तो याद रखिएगा मंदोदरी का गृह नगर ये हुआ करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश के कौन से जिले को धान का कटोरा कहा जाता है? धान का कटोरा मध्य प्रदेश का बालाघाट जिला कहलाता है और चिन्नौर चावल के लिए इसको अभी हाल ही में जीआई टैग भी मिला है। बालाघाट जो जिला है ये वैनगंगा नदी के किनारे स्थित है। लांजी का किला यहाँ पर देखने को मिलता है। स्पेशली तांबा उत्पादन के लिए ये जाना जाता है मलाजखंड बालाघाट को। तो इतने सारी चीजें हैं, आप याद रखिएगा बालाघाट के बारे में, नक्सल प्रभावित एरिया ये है। अगला क्वेश्चन है, 2021-22 के लिए मध्य प्रदेश की पूंजी परिव्यय कितने करोड़ होने का अनुमान है? तो सही जवाब रहेगा चालीस हजार छह सौ उनसठ करोड़ रुपए। क्लियर है, चालीस हजार छह सौ उनसठ करोड़ रुपए मध्य प्रदेश की पूंजी परिव्यय होने का अनुमान है, यानी कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स का उद्घाटन संस्करण किसके द्वारा किया गया? सही जवाब रहेगा लुइस हैमिल्टन के द्वारा किया गया, थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। कालिदास अकादमी की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? कालिदास अकादमी की स्थापना हुई 1978 में, 1978, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना कब हुई थी या कब की गई? भारतीय जीवन बीमा निगम लिमिटेड यानी कि एलआईसी आपसे पूछा है, एलआईसी एलआईसी की जो स्थापना हुई ये कब हुई थी? 1956 में, 1956 में इसकी स्थापना की गई थी। थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस नृत्य का दूसरा नाम जगोई नृत्य है? तो इसमें से मणिपुरी जो नृत्य है इसका नाम है जगोई नृत्य के नाम से भी इसको जाना जाता है। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। सर्व शिक्षा अभियान का प्रारंभ किया गया। सर्व शिक्षा अभियान जो प्रारंभ किया गया यह सन 2000 में प्रारंभ किया गया। 2000 यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नर्मदा नदी संगम में किससे मिलती है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो नर्मदा नदी संगम में चंबल, कावेरी, बेतवा और क्षिप्रा। देखिए मैं आपको कवर करवा दूं, बेतवा नदी नहीं मिलती है, क्षिप्रा नदी नहीं मिलती है, है ना, और चंबल नदी भी नहीं मिलती है। तो नर्मदा नदी संगम में कावेरी नदी से मिलती है, याद रखिएगा। इसके अलावा ये जो नर्मदा नदी है सीधे जाकर किसी भी नदी से नहीं मिलती है, सीधे जाकर बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी नहीं, अरब सागर में जाकर ये मिलती है, अरब सागर में, है ना। तो इस तरह से ये है खंबात की खाड़ी वहाँ पर। तो इस तरह से ये क्वेश्चंस बनते हैं आपके। और कहाँ से निकलती है ये? ये आपकी अमरकंटक से निकलती है। अमरकंटक से तीन नदियों का उद्गम होता है बेसिकली, आपको याद रखना है। अमरकंटक जो है ये आपका अनूपपुर जिले में आता है। यहाँ से तीन नदियाँ निकलती है, एक तो आपकी सोन नदी, दूसरी नर्मदा नदी और तीसरी जोहिला नदी। तो ये तीन नदियाँ बेसिकली निकलती है यहाँ से और तीनों का उद्गम स्थल अमरकंटक, अनूपपुर जिला, मध्य प्रदेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन अविभाजित मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री हैं? इनका नाम है पंडित रविशंकर शुक्ल, यानी कि हमारा सेकेंड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा है और इसे सतपुड़ा की रानी के नाम से जाना जाता है? सही जवाब रहेगा पंचमढ़ी को। पंचमढ़ी जो है बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा है, सतपुड़ा की रानी के नाम से इसको जाना जाता है। सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, नाना साहेब या नन साहेब पासे एक प्रख्यात क्या थे? तो नाना साहेब पासे एक प्रख्यात जो थे नन साहेब पासे, ये पकवास खिलाड़ी थे, खिलाड़ी ये हैं, खिलाड़ी ये है, तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, विशु को नववर्ष उत्सव के रूप में भी मनाया जाता है, जाना जाता है, किस राज्य में मनाया जाता है ये? तो ये जो मनाया जाता है केरल में मनाया जाता है। Kerala fourth option correct answer है। मध्य प्रदेश में निम्न में से किस शहर में एक आई आई I T है? तो इसमें से इंदौर में देखने को मिलती है आई I T, I I am दोनों स्थित है। अगला क्वेश्चन है, कांकरेज निम्न में से किसकी नस्ल है? तो कांकरेज जो नस्ल है ये किसकी है? तो गाय की नस्ल ये है, गाय फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर है, अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में निर्वाचन की व्यवस्था है? संविधान का जो भाग पंद्रह है इसमें निर्वाचन संबंधित व्यवस्था देखने को मिलती है। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश के संदर्भ में राज्य स्तरीय निवेश प्रोत्साहन अधिकार प्राप्त समिति की अध्यक्षता कौन करता है? तो इस उद्योग मंत्री के द्वारा इस समिति की अध्यक्षता की जाती है। राष्ट्रीय कुमार गंधर्व सम्मान किस वर्ष शुरू किया गया था? सही जवाब रहेगा 1992 को, उन्नीस सौ बानवे में। हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। महाराष्ट्र में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो महाराष्ट्र में लोकसभा सीटों की जो संख्या है यह अड़तालीस है। थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। निम्न में से किस व्यक्ति को जेफरी बॉयकॉट के ने प्यार से द प्रिंस ऑफ कोलकाता उपनाम दिया? तो ये जो दिया है सौरभ गांगुली को दिया है। सौरभ गांगुली हमारा यहाँ से Sourav Ganguly first option correct answer रहेगा। मध्य प्रदेश राज्य में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? मध्य प्रदेश राज्य में दस राष्ट्रीय उद्यान है। अब इसकी संख्या बढ़ चुकी है, ग्यारह हो चुकी है, आप सभी को पता होना चाहिए। बट जिस हिसाब से आपको ऑप्शंस मिलेंगे उस हिसाब से आपको क्लिक करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश राज्य बनाने के लिए विलय से पहले मध्य भारत की विधानसभा में कितने सदस्य थे? सही जवाब रहेगा सेवेंटी फाइव। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी अभिकल्पन और विनिर्माण संस्था कहाँ स्थित है? तो इस, ये जो स्थिति देखने को मिलती है जबलपुर, हमारा सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्न में से ठुमरी का संबंध किस नृत्य से है? तो ठुमरी का जो संबंध है ये कथक नृत्य से होता है। क्लियर है? आइए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। मध्य प्रदेश में भारत का पहला ग्रीन फील्ड विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका पीतमपुर में देखने को मिलता है, पीतमपुर धार जिले में आता है। अगला क्वेश्चन है, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो इसका मुख्यालय जिनेवा, जिनेवा में देखने को मिलता है। थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। तुलसी उत्सव रघुनाथ गाथा समारोह प्रत्येक रिक्त स्थान के प्रत्येक के अवसर पर होता है, तो ये प्रत्येक दीपावली के अवसर पर होता है, यानी कि प्रत्येक दिवाली के अवसर पर यह होता है। आला लोकगीत निम्न में से किस राज्य से संबंधित है? आला लोकगीत का जो संबंध है ये मध्य प्रदेश से है। मध्य प्रदेश हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक कुमार को दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से किस वर्ष सम्मानित किया गया था? सही जवाब रहेगा 1988 में, 1988 आपका यहाँ से फोर्थ ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पुरुष क्रिकेट ने 400 टी ट्वेंटी विकेट लेने वाले सबसे कम उम्र के गेंदबाज कौन बने हैं? पुरुष क्रिकेट में 400 टी ट्वेंटी विकेट लेने वाले सबसे कम उम्र के गेंदबाज बने, इनका नाम है राशिद खान। राशिद खान यानी कि फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चोरा चोरी कांड के समय भारत का वाइसराय कौन था? तो चोरा चोरी कांड के समय भारत का जो वाइसराय था इनका नाम है लॉर्ड रीडिंग, रोल लॉर्ड रीडिंग हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत के लिए एकमात्र स्वर्ण पदक किसने जीता? ये फाइनली नीरज चोपड़ा हमारा करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत प्रावधान है कि राज्य चुनाव आयोग का गठन किया जाए? तो ये जो आर्टिकल है ये है अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जेड ए, यानी कि आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस खेल में एक टीम में सात खिलाड़ी नहीं खेलते हैं? एक टीम से सात खिलाड़ी नहीं खेलते हैं, तो ये खो खो का खेल होता है। अगला क्वेश्चन है, रानी अवंतीबाई मध्य प्रदेश के किस स्थान से की रानी थी? तो रानी अवंतीबाई जो थी ये रामगढ़ की रानी थी। Ramgarh fourth option correct answer रहेगा। अगला क्वेश्चन है, क्षिप्रा नदी रिक्तिस्तान नदी की सहायक नदी है, तो क्षिप्रा जो नदी है ये चंबल नदी में जाकर मिलती है, तो चंबल नदी की सहायक नदी हो जाएगा हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। चंबल यमुना में जाकर मिलती है तो यमुना की हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी चीनी मिल इंदौर में स्थित नहीं है? इसमें से Mahakoshal sugar and power industries limited ये जो चीनी मिल है ये इंदौर में स्थित नहीं है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। निम्न में से किस शहर पर कहा जाता है कि कभी महाभारत के शिशुपाल का शासन था? पटवारी में as it is question copy हुए कांस्टेबल 2022 के, आपको अच्छे से कर लेना है सारे क्वेश्चंस, ये क्वेश्चंस भी एज इट इज पूछा गया था। महाभारत काल के शिशुपाल का जो शासन रहा ये चंदेरी में रहा था। चंदेरी जो कि अशोकनगर जिले में आता है, हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर के साथ चला जाएगा। दोमट मिट्टी के संबंध में दिए गए कथनों में से कौन सा गलत है? दोमट मिट्टी के बारे में जो दिए गए कथन है इनमें से जो गलत है ये हमसे पूछा है, तो गलत ये है कि ये बढ़ते पौधों के लिए सबसे खराब ऊपरी मिट्टी है, ये इसके बारे में गलत है, यानी कि हमारा सही जवाब भी इसी के साथ में जाएगा ऑप्शन नंबर सेकेंड।
अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत में के गैर मुसलमानों द्वारा लिए गए भूमि कर का नाम क्या था? तो इसका नाम खराज रखा गया था। खराज इसका नाम था, खराज के नाम से इसको जाना जाता था। निम्न में से किस जो कि स्पोर्ट्स फेडरेशन का मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में स्थित है? तो इसमें से जो आपका अंतर्राष्ट्रीय टेनिस टेबल टेनिस फेडरेशन है, इसका मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में स्थित है। हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में जापानी औद्योगिक टाउनशिप कहाँ विकसित की जा रही है? तो मध्य प्रदेश के पीथमपुर में ये विकसित की जा रही है, धार जिले के पीथमपुर में। हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। गाइज नेशनल का पूरा करंट अफेयर हम आपको एग्जाम टाउन चैनल पर कवर करवा रहे हैं स्पेशल फॉर्मेट में, टॉपिक वाइज और पिछले सात महीनों का एक साथ और बारह महीनों का पिछले एक साथ। तो इन वीडियोस को आप जरूर से देख लीजिएगा। आपका कांस्टेबल के एग्जाम के लिए पूरा करंट अफेयर हम सबसे आसानी से और अच्छे फॉर्मेट में कवर करवा रहे हैं, है ना। तो आप जरूर से विजिट करिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन है, हबीब तनवीर एक प्रख्यात थे। तो हबीब तनवीर जो थे ये एक प्रख्यात नाटककार है। नाटककार हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग डीपीआईटी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ अठासी में, 1988। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर है। राजा मानसिंह तोमर संगीत एवं कला विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका ग्वालियर में देखने को मिलता है। ग्वालियर हमारा सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस हमारा, क्रेडिट इंफॉर्मेशन ब्यूरो का गठन कब किया गया? क्रेडिट इंफॉर्मेशन ब्यूरो का गठन किया गया 2000 में। तो हमारा सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। कॉमनवेल्थ गेम्स में पहला पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन है? इनका नाम है राशिद अनवर, यानी कि हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से भी हो जाएगा। मध्य प्रदेश में त्रिवेणी संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो मध्य प्रदेश में त्रिवेणी जो संग्रहालय है ये आपका उज्जैन में देखने को मिलता है। उज्जैन हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पहला संस्करण किस वर्ष आयोजित हुआ था? खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पहला संस्करण वर्ष 2018 में आयोजित हुआ था। हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। निम्न में से किस शहर में रानी रूपमती और बाज बहादुर के पौराणिक उपन्यास को देखा था? तो ये मांडू आपका इसके लिए करेक्ट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। एमपी निवेश सुविधिकरण सुविधकरण अधिनियम किस वर्ष अधिनियमित किया गया था? तो ये वर्ष 2008 में अधिनियमित किया गया था। हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा भारत का एकमात्र राज्य है जहां दो शास्त्रीय नृत्य शैलियां हैं? तो ये जो राज्य है इसका नाम केरल है। केरल भारत का एकमात्र राज्य केरल है जहां दो शास्त्रीय नृत्य शैलियां देखने को मिलती हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस नृत्य में वाद्य यंत्र की आवश्यकता नहीं होती है? तो इसमें से कुम्मी जो वाद्य यंत्र है इसमें किसी भी प्रकार के यंत्र की आवश्यकता नहीं होती है। 1812 का युद्ध अमेरिका और किसके बीच में लड़ा गया था? तो 1812 में जो युद्ध हुआ था ये अमेरिका और कनाडा के बीच में लड़ा गया था। हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिलवाड़ा जैन मंदिर निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? तो दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है ये माउंट आबू राजस्थान में देखने को मिलता है। हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश में पहला ड्राईपोर्ट कहाँ बनाया गया है? मध्य प्रदेश में पहला ड्राईपोर्ट बनाया गया है पीतमपुर धार जिले में। हमारा सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर।
रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नृत्य असम का शास्त्रीय नृत्य है? इसमें से आपको बताना है असम का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है, तो सतरिया आपका यहाँ से थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा स्थान विंध्य मेकल और सतपुड़ा पर्वतमाला का मिलन स्थल है? पटवारी में भी as it is questions copy हुए हैं, आप सभी को पता होना चाहिए। एमपी पटवारी की जो एग्जाम हुई है इस बार, इसमें सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, यानी कि पूरा का पूरा कांस्टेबल 2022 का जो हम पेपर आपको सोल्व करवा रहे हैं, ये पेपर पूरा का पूरा उठाकर आपका एमपी पटवारी के पेपर में पूछा गया है। सीधे सीधे क्वेश्चंस आपके कॉपी हुए हैं, हमने विद प्रूफ भी आपको बताया था। तो आपको ये मान के चलना है कि क्वेश्चंस बनेंगे यहीं से, पटवारी वाले, जेल प्रहरी और ये कांस्टेबल वाले, यही क्वेश्चंस बनेंगे और नए क्वेश्चंस आपको आपके कोई लिए कोई नए बनाकर नहीं लेके आएंगे वो, और लेकर भी आएंगे तो यहीं से ज़्यादातर क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, है ना। विद प्रूफ भी हमने आपको बताया है। सही जवाब आपका जो रहेगा ये अमरकंटक रहेगा, यानी कि विंध्य मेकल और सतपुड़ा पर्वतमाला का मिलन स्थल जो है ये अमरकंटक है, जहां से नर्मदा नदी का उद्गम हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओनम त्योहार निम्न में से किस भारतीय राज्य में मनाया जाता है? ओनम आपका केरल में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस सामाजिक कार्यकर्ता ने संपूर्ण क्रांति नामक कार्यक्रम की शुरुआत की? Jai Prakash Narayan, second option correct answer है। देवास की छतरियां किस वंश की थी? देवास की जो छतरियां थी ये पंवार वंश से संबंधित थी। भीमबेटका के रॉक शेल्टर्स किसकी तलहटी में स्थित है? विंध्य पर्वत की तलहटी में देखने को मिलते हैं, है ना। तो मैं आपको बता रहा हूँ सीधे सीधे क्वेश्चंस आपके कॉपी हुए हैं। वन और जैविक उत्पादन उत्पाद की जिले की विशेषता है, तो ये मंडला जिला आपका इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किसने विंबलडन ओपन 2021 महिला एकल का खिताब जीता? तो इनका नाम है एशले बार्टी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से चुनाव में नोटा लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो चुनाव में नोटा लागू करने वाला पहला जो राज्य इसका नाम है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ यानी कि हमारा सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। औद्योगिक उत्पादन सूचकांक का प्रकाशन कितने समय अंतराल पर किया जाता है? तो यह प्रत्येक माह किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध धार्मिक स्मारक मंदिर त्रिकाल चौबीसी और खंडार जी किस धर्म से संबंधित है? तो इसका संबंध जैन धर्म से है। जैन धर्म हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। डुमना हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? तो जबलपुर में देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएसओ एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। आईएसओ का अर्थ क्या है? तो आईएसओ का अर्थ होता है मानकीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन, यानी कि हमारा सेकेंड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। निम्न में से किस पुस्तक के लिए भवानी प्रसाद मिश्रा ने साहित्य अकादमी पुरस्कार जीता था? तो इन्होंने बुनी हुई रस्सी पुस्तक थी इनकी, इसके लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। नर्मदा नदी रिक्त स्थान से निकलती है, तो ये अमरकंटक से निकलती है, अभी हमने आपको बताया था। अगला क्वेश्चन है, पूजा रानी बोहरा किस खेल से जुड़ी हुई है? पूजा रानी बोहरा जो जुड़ी हुई है बॉक्सिंग से जुड़ी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस गवर्नर ने महारानी विक्टोरिया को प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा भेजा था? तो ये जो गवर्नर था इसका नाम है लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर है। मध्य प्रदेश राज्य सरकार निम्न में से किस नदी पर दुनिया की सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा परियोजना का निर्माण कर रही है? तो ये मध्य प्रदेश की नर्मदा नदी पर कर रही है मध्य प्रदेश की सरकार, यानी कि मध्य प्रदेश राज्य सरकार नर्मदा नदी पर दुनिया की सबसे बड़ी तैरती सौर परियोजना की सौर ऊर्जा परियोजना का निर्माण कर रही है। हमारा सेकेंड ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, सारू मारू के अवशेष, प्राचीन जो अवशेष है ये प्राचीन रिक्त स्थान परिसर का स्थल है, तो ये प्राचीन मठ जो परिसर है इसका स्थल है। अगला क्वेश्चन है, ऐतिहासिक रूप से सिंगरौली किस रियासत से संबंधित है? तो ये रीवा रियासत से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सभी परियोजनाओं को लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है, यह परियोजना रिक्त स्थान से संबंधित है, तो ये परियोजना जो है ये किसान से संबंधित है, है ना, साथी परियोजना है एक्चुअली ये साथी परियोजना। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार सभी जिलों में साक्षरता दर में सबसे अधिक वृद्धि मध्य प्रदेश के किस जिले में देखी गई? तो ये सिंगरौली जिले में देखी गई। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को इसमें एक सौ इक्कीसवां स्थान मिला है। मध्य प्रदेश योग संघ की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो मध्य प्रदेश योग संघ की स्थापना हुई थी वर्ष 2006 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल का विभाजन कब हुआ था, किस वर्ष हुआ था? देखिए वहां पर हमने 1605 आपको बता दिया, माफ चाहेंगे उसके लिए। इसकी जो स्थापना हुई थी ये 1905 में हुई थी, 1905 में, है ना। तो याद रखिएगा थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ना कि 1605 में। इसकी स्थापना आपका यही करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका 1905 में। अगला क्वेश्चन है, भारत ने अपना पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच किस स्टेडियम में खेला था? तो ये जो खेला था ये हैंडिंगले में खेला था, हैंडिंगले। अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, हैंडिंगले यानी कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। तेजा जी का मेला मध्य प्रदेश के निम्न में से किस स्थान पर आयोजित किया जाता है? तेजा जी का जो मेला लगता है ये भामावद में लगता है, भामावद, तेजा जी का मेला भामावद, और ये गुना जिले में आपका आता है। कहाँ पर? गुना जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा शासक संगीत की ख्याल परंपरा का संरक्षक है? इनका नाम है मोहम्मद शक, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर है। निम्न में से किस वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे किसे वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में मध्य प्रदेश का पहला बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया? मैं बता रहा हूँ ना आपको, पूरा का पूरा पटवारी में कॉपी हुआ है ये पेपर, है ना। ऐसा कोई ही क्वेश्चन होगा जो आपको पटवारी के एग्जाम में ना पूछा गया हो, सारे के सारे क्वेश्चन पटवारी में पूछे गए हैं। तो उन्नीस सौ निन्यानवे में मध्य प्रदेश का पहला बायोस्फीयर रिजर्व किसे घोषित किया गया था? सतपुड़ा टाइगर रिजर्व को। हमारा यहाँ से सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नवंबर 2021 में जारी नीति आयोग के बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार मध्य प्रदेश के कितने जिलों में उनकी 40 प्रतिशत आबादी गरीब है? तो ये जो जिले हैं इनके सत्ताईस जिले हैं मध्य प्रदेश के, सत्ताईस जिलों की 40 प्रतिशत जो आबादी है ये गरीबी रेखा से नीचे है या आबादी गरीबी में है। वंगला त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मेघालय आपका यहाँ से सेकेंड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। द्वीपों के समूह को क्या कहा जाता है? तो इसको आर्किपेलागो बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस अवसर पर प्रसिद्ध कजरी लोकगीत गाया जाता है? कजरी जो लोकगीत गाया जाता है ये किस अवसर पर गाया जाता है? जल्दी से आप हमें कमेंट में कमेंट करके बताइएगा। जुताई, निराई, कटाई और बुआई। तो कजरी जो लोकगीत है, जुताई, निराई, कटाई और बुआई, जल्दी से आप हमें इसका राइट आंसर कमेंट में कमेंट करके बताइएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा पुरस्कार मध्य प्रदेश सरकार द्वारा नहीं दिया जाता है? तो इसमें से मोहम्मद रफ़ी जो सम्मान है यह मध्य प्रदेश सरकार नहीं देती है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर है। बाकी मैथिली शरण गुप्त सम्मान देती है, किशोर कुमार सम्मान और इकबाल सम्मान, ये तीनों सम्मान मध्य प्रदेश सरकार देती है। लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? तो लोकसभा में आपको बतानी है, लोकसभा में है ना? लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? जल्दी से आप हमें कमेंट में कमेंट करके बताइएगा। निम्न में से विश्व के सबसे बड़े तेल निर्यातक देशों में कौन सा देश शामिल नहीं है? तो पाकिस्तान इसमें शामिल नहीं है। अगला क्वेश्चन है, दीपक राग जो गाया जाता है निम्न में से किस दिन, किस समय गाया जाता है दिन में? तो ये दिन में दीपक राग जो गाया जाता है दोपहर, शाम, सुबह और रात कब गाया जाता है? क्लियर है? इस तरह के क्वेश्चंस आपके पूछे जा रहे हैं और आपको मैं जो क्वेश्चंस के राइट आंसर नहीं बता रहा हूँ, ये आपके स्पेशली आप सभी के लिए हैं। ये नंबर आप नोट डाउन करके आप हमें कमेंट में कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि काफ़ी इजी क्वेश्चन है और ये ऐसे क्वेश्चन है जो आपको 110% याद होना चाहिए। ये आपकी एमपी पुलिस के एग्जाम में पूछे गए, एमपी कांस्टेबल के एग्जाम में पूछे गए, एमपी जेल प्रहरी में भी पूछे गए और MPPSC में भी इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए क्योंकि आगे भी इस तरह के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो आपकी यहाँ से प्रैक्टिस भी हो जाएगी। आप जल्दी से कमेंट में कमेंट करके बताइएगा और जिन लोगों को पता नहीं है वो कमेंट देख ले, कमेंट चेकआउट कर ले, आपको इसका आंसर मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नमामि गंगे प्रोग्राम किस प्रधानमंत्री ने प्रारंभ किया था? तो ये नरेंद्र मोदी जी के द्वारा प्रारंभ किया गया था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये सागर में बनाया जा रहा है, सागर, उत्तर सागर, यानी कि हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। हाल ही में निधन हुए कैप्टन वरुण सिंह रिक्त स्थान के थे, तो ये भोपाल से इनका संबंध था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पातालेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? पातालेश्वर जो मंदिर है ये कहाँ पर स्थित है? आपको याद रखना है। सही जवाब रहेगा यहाँ पर पचमढ़ी, नर्मदापुरम, अमरकंटक और ओमकारेश्वर। क्लियर है? तो चलिए इसका राइट आंसर भी आप हमें बताइएगा कमेंट में कमेंट करके। ये कुछ इजी इजी क्वेश्चंस हम आपको दे रहे हैं, ज़्यादा हार्ड भी क्वेश्चंस नहीं दे रहे हैं, है ना? इस तरह के क्वेश्चंस है ताकि आप आसानी से बता सकें। माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? आई थिंक आप सभी को पता होगा, भोपाल आपका करेक्ट आंसर रहेगा। निम्न में से कौन सा जिला चंबल संभाग में नहीं आता है? इसका राइट आंसर भी आप हमें कमेंट में कमेंट करके बताइएगा। श्योपुर, भिंड, विदिशा और मुरैना। क्लियर है? कौन सा संभाग जो है ये आपका नहीं आता है चंबल संभाग में? कौन सा, माफ कीजिएगा, कौन सा जिला चंबल संभाग में नहीं आता है? तो ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर भी आप हमें कमेंट में कमेंट करके बताइएगा। तो इस तरह के आठ दस क्वेश्चन हो जाएंगे और अच्छी खासी प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी। हरदा जिले में मुख्यतः किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो हरदा जिले में जो मिट्टी पाई जाती है लाल, काली, जलोढ़, शुष्क। ये क्वेश्चन स्पेशली आप सभी लोगों के लिए हैं। मध्य प्रदेश राष्ट्रीय नीति दो हज़ार जो बीस है इसको लागू करने वाला कौन सा राज्य बना है? तो मध्य प्रदेश जो है ये दूसरा राज्य इसमें बन गया है, दूसरा राज्य बना है। अपनी स्थापना के समय इंदौर के उच्च न्यायालय ने कितने न्यायाधीशों के साथ काम करना शुरू किया था? तो इसका राइट आंसर दो, तीन, चार और छः। क्लियर है? अपनी स्थापना के समय इंदौर के उच्च न्यायालय ने कितने न्यायाधीशों के साथ काम करना शुरू किया था? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर दो, तीन, चार और छः। क्लियर है? ये भी पटवारी में आपके एग्जाम में पूछा गया है। भारत में आयकर अधिनियम का प्रभावी हुआ है, ये भी अभी हमने आपको बताया है। चलिए इसका राइट आंसर मैं बता देता हूँ, 1961 में किया गया था। पातालकोट घाटी कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर भी हमने बताया है, तामिया विकासखंड छिंदवाड़ा जिले में आता है। तमिलनाडु का प्रसिद्ध फसल उत्सव पोंगल कितने दिनों तक मनाया जाता है? तो ये भी हमने बताया चार दिनों तक मनाया जाता है। ये कुछ इजी इजी क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, है ना। कुछ और भी हार्ड भी क्वेश्चन हैं। निम्न में से किस वर्ष में बॉस्टन टी पार्टी की घटना घटी थी? सो सत्रह सौ तिहत्तर में घटी थी, है ना। बरेदी नृत्य किस त्यौहार की शुरुआत की अवधि के दौरान किया जाता है? दिवाली के त्यौहार के शुरुआत में ये होता है बेसिकली। मध्य प्रदेश औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड की स्थापना कब हुई? ये क्वेश्चन पूछा है, वर्ष 2004 में हुई है।
अगला क्वेश्चन है, आई ए आई बी ए पुरुष विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 में किस भारतीय मुक्केबाज ने पदक जीता है? तो ये जीता है आकाश कुमार ने। Akash Kumar second option correct answer हो जाएगा। राज्य सरकार ने एमपी इंक्यूबेशन और स्टार्टअप नीति कब लागू की है? 2016 आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, पंपास निम्न में से किस महाद्वीप में उपजाऊ घास का मैदान है? तो अर्जेंटीना हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। वर्ल्ड सीरीज हॉकी में मध्य प्रदेश हॉकी टीम का नाम क्या था? तो इसका नाम रखा गया था भोपाल बादशाह। भोपाल बादशाह यहाँ से हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर है। आगर मालवा के बैजनाथ महादेव मंदिर शिखर की ऊंचाई कितनी है? यानी महादेव मंदिर शिखर की जो ऊंचाई है ये कितनी है, ये आपसे पूछा गया है। 50 फीट यहाँ से हमारा थर्ड ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो आप जरूर से इस अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस वर्ष छत्तीसगढ़ को मध्य प्रदेश से अलग कर बनाया गया था? वर्ष 2000 में, आप सभी को पता होगा। अजयगढ़ का किला किस राज्य में स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश में स्थित है और पन्ना में स्थित है मध्य प्रदेश के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर लीला जोशी को पद्मश्री के से किस क्षेत्र में उनके योगदान के लिए सम्मानित किया गया? तो दवा के क्षेत्र में उनको सम्मानित किया गया था। मध्य प्रदेश में राज्य का पहला 10 मंजिला औद्योगिक अनुसंधान पार्क कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो ये इंदौर में बनाया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? इनका नाम है जवाहरलाल नेहरू, यानी कि थर्ड ऑप्शन यहाँ से करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोपाल में वन विहार राष्ट्रीय उद्यान का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो चार सौ पैंतालीस दशमलव दो एक हेक्टेयर सही जवाब रहेगा। निम्न में से कौन सा स्थान पांचवीं शताब्दी से हथकरघा बुनाई का केंद्र बना हुआ है? तो ये स्थान महेश्वर है। Maheshwar fourth option correct answer है। कच्छा और मच्छा के दो बड़े बलुआ पत्थर के चित्र कहाँ पर मिल सकते हैं? तो ये कारी तराई, यहाँ से आपका सही जवाब रहेगा फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के शीत ऋतु की शुरुआत किस महीने से होती है? मध्य प्रदेश में शीत ऋतु की जो शुरुआत होती है ये नवंबर के महीने में होती है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत, कौन भारत और श्रीलंका को अलग करता है? तो पाक जलडमरू मध्य ये होता है हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर है। घड़िया पूजा और पिलक महोत्सव किस राज्य से संबंधित है? तो सही जवाब रहेगा त्रिपुरा, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। वर्तमान समय में आईएमएफ में कितने सदस्य देश हैं? तो 190 देश वर्तमान में इसमें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन्वेस्ट पोर्टल किस वर्ष चालू हुआ था? इन्वेस्ट पोर्टल जो चालू हुआ था 2018 में। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो विश्व बैंक का मुख्यालय यूएसए में स्थित है, अमेरिका में। मियां तानसेन किसके दरबार में नवरत्नों में से एक थे? तो ये जो थे अकबर के दरबार के नवरत्नों में से एक थे मियां तानसेन। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे ऊंचा हॉकी का मैदान कहाँ पर है? सिलारू आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मालवा के राज्यपाल कौन थे और बाद में 1401 में मालवा के राजा बने थे? इनका नाम है दिलावर खां गोरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2021 में कौन सी महिला रेसलर रजत पदक जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई? इनका नाम है अंशु मलिक। क्लियर है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप किस महासागर में स्थित है? तो आर्कटिक महासागर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किसने अठारह सौ बहत्तर में अजमेर में मेयो कॉलेज का स्थापना की थी? तो लॉर्ड मेयो, यहाँ से हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर इसके साथ में चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौ तोरण मंदिर किस देवता को समर्पित है? भगवान शिव को समर्पित है नौ तोरण मंदिर।
अगला क्वेश्चन है, भारत देश की अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए विकसित देशों में निम्न में से किसका आयात कर सकता है, यानी विकसित देशों से किसका आयात कर सकता है? तो नवीनतम तकनीक का जो है आयात कर सकता है। आदित्य जोशी किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो इनका संबंध बैडमिंटन से और मध्य प्रदेश के धार जिले से इनका संबंध है। ओडिशा नृत्य निम्न में से किस अधिकार, निम्न में से अधिकार किस समुदाय द्वारा किया जाता है, है ना, मतलब अधिकतर ये आपका होगा, तो महेरी आपका करेक्ट आंसर है। ओडिसी जो नृत्य है अधिकतर महेरी समुदाय के द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, आनंद भवन उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो आनंद भवन जो देखने को मिलता है वह उत्तर प्रदेश के प्रयागराज जिले में देखने को मिलता है। वर्ष 2021-22 के लिए मध्य प्रदेश का राजकोषीय घाटा कितने करोड़ लक्षित है? सही जवाब रहेगा पचास हजार पाँच सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए। सिराजुद्दौला किसकी मृत्यु के बाद बंगाल का नवाब बना था? तो अली वर्दी खान की मृत्यु के बाद में बंगाल का नवाब बना था। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नरसिंहपुर जिला किसका प्रमुख उत्पादक है? तो सही जवाब रहेगा गन्ने का। गन्ना हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से है। नागपुर उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? इनका नाम है गिलबर्ट स्टोन। यहाँ से हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। मध्य प्रदेश राज्य बार काउंसिल के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? इनका नाम है डॉक्टर विनय कुमार चौधरी, यानी कि डॉक्टर विजय कुमार चौधरी, यानी कि third fourth option correct answer यहाँ से हो जाएगा। निम्न में ऐसा कौन सी विश्व की सबसे ऊंची चोटी है? विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर है। विक्टोरिया मेमोरियल हॉल किस शहर में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हम आपको बता चुके हैं। आप हमें कमेंट में कमेंट करके इसका राइट आंसर भी बताएगा। अब तक जितने भी क्वेश्चंस आपको दिए हैं हमने क्वेश्चन ऑफ द डे के फॉर्मेट में, आप सभी का राइट आंसर हमें नीचे कमेंट में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। और जिन लोगों को पता नहीं है वो भी वहाँ पर चेक कर ले और इन क्वेश्चंस को आपको अच्छे से कर लेना है अगर आपको पता नहीं है तो। क्लियर है? क्योंकि ये क्वेश्चंस आपकी एग्जाम में पूरे पूरे पटवारी में कॉपी हो चुके हैं, तो पटवारी और ये मिलाकर सारे के सारे आपके एग्जाम में अब वापस से पूछे जाएंगे। आप इनको 110% करके रखिएगा। गाइज नेशनल का पूरा करंट अफेयर हम आपको एग्जाम जाओ टाउन चैनल है हमारा, उस पर आपको कवर करवा रहे हैं। क्लियर है? एग्जाम टाउन, तो वहाँ पर आप जरूर से अपडेट रहिएगा। पूरा नेशनल का करंट अफेयर वहाँ पर कवर करवा देंगे। एमपी का चैनल पर हम आपको लगातार कवर करवाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि एग्जाम से पहले आपके सारे क्वेश्चंस कवर हो पाए। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल एप्लीकेशन पर आपको मिल जाएगी, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आपने नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, करंट की अपडेट सबसे पहले टेलीग्राम पर ही अपडेट करते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। कुछ अपडेट थोड़ी सी दे दें हम हमारी कांस्टेबल की TEST SERIES 2023 के स्पेशल नए पैटर्न की है, लेटेस्ट TEST SERIES काफ़ी कम आपके एग्जाम में बचा हुआ है, तो जल्दी से इनरोल नहीं किया कर लीजिएगा, लास्ट टाइम ऑफर है और जल्दी आप इनरोल कर सकते हैं क्योंकि काफ़ी कम टाइम अब आपकी एग्जाम में बचा हुआ है। ये हमारी एमपीएसआई की स्पेशल TEST SERIES है, बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न की, इनरोल नहीं किया है तो कर लीजिएगा। ये ई बुक है हमारी 2023 की मध्य प्रदेश की करंट अफेयर की, ये 2022 की बुक है और ये 2021 की ई बुक अवेलेबल है। इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में डली है, आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इनके बारे में कंप्लीट डिटेल ले सकते हैं। क्लियर है गाइस? तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जो भी नया वीडियो है इस चैनल पर उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबको मिलता रहे। क्लियर है? तो गाइस मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।